जो यह आज चुड़ा दही खाईए अराम से आज के दिन इस निसे की चर्चा मत करिये जिसमें लगे कि अलग अलग ओपीनियन है और कुछ जगड़े का महौल है ये ठीक नहीं है 19 जन्वरी को मानो स्रिंखला में सामिल हुईएगा बसिस्थ भाई को मैं बधाई देता हूँ और धन्यवाद भी देता हूँ कि सब लोगों को आज से नहीं बहुत जमाने से जब ये पहली बार सांसत बने तब से याज के अवसर पर मकर संक्रांती के अवसर पर जहां भी ये निवास करते हैं वहाँ लोगों को चूड़ा दही खाने के लिए आमंत्रित करते हैं तो हम लोगों को भी आमंत्रित करते रहे हैं और हम लोग अपको पस्थित होते रहे हैं सबको अपनी सुबकामराएं हैं और आज के दिन का बहुत महत्त लोग मानते हैं खरमास खतम हुआ सुर्य का दक्षिनायन से उत्राइन की ओर डिपार्चर होता है जो सुर्य के चारो तरफ त्थिवी का चक्कर है और उसी में जब सुर्य के स्टिती दक्षिनायन की होती है वही आज से मुत्रायन की हो जातीं इसको बहुत लोग है और और दो अब्सरपर बसिस्त वाई के द्वारा अधिवित कारेक्रम में सामिल उए हैं हम लोगे इंडीये के तमाम लोग तो हैं ही इसके अलावे भी अन्य लोग भी है और अज्टी जी लीगन हैं पत्रकार लोग हैं अन्य सभी लोग हैं मैं सब लोगों का अभिनंदन करता हूं और आज के इस सुभ अफसर पर विशेश तोर पर अपनी सुभ कामना है देता हुद्ध धन्यवाद ने यह बात हम लोगों का पहले से ही था कि जो परिवार का नाम को भेजा गया इस अधार पर कि उनको भी हो जाए तो उस पर तो केंदर सरकार अपने उचित समय पर विचार करेंगी लेकिन जो स्थिती देखने पर कि किसी कारण से जो व्यक्ति का एक अन्य लोगों की तरह उसका भी एक वह मिलना चाहिए था उससे विधा मिलनी चाहिए थी तो इसलिए हम लोगों ने विचार किया है कि हम लोग अपनी तरफ से उन्लों का काम करना शुरू करें और जब केंदर से आ जाएगा तो अच्छी बात है लेकिन देर करना अच्छा नहीं लगता हम लोग जो जाते हैं और दूसरी बात है आप जानते हैं मुझफर हम एक सर्वे कराया था और उन प्रखंडों में हम लोगों ने यह तै कर लिया उस इलाके में जहां के लोग सब ज्यादा प्रभावित होते हैं हर परिवार को यह आवास योजना का लाब मिले पिछले उसको राज जी की मुख्यमंत्री आवास योजना के अंतरगत उससब क लाब दिया जाएगा मिलगी बहुत अच्छा बातावरन बना है लोगों में कौमसस्थने से जलजीवन हर्याली के लिए और जो नामकरन हम लोगों ने किया है इस बाद को मूद अच्छे ढंक से लोग समझ रहे कि जल जीवन हर्याली यानिटीवन जल और हर्याली पर हिन तो जीवन संरक्षित नहीं रहेगा उसकी सुरक्षा पर खत्रा उत्पना होगा आने वाली पिढ़ी पर संक्रट उत्पना है उन्हें कारेकरम चलाया है और 11 आइटम इसमें जो हम लोगों ने तय किया है और सब चीज पर हरे एक पूरे बिहार में इस पर काम करने जा रहे है इसमें अन्य प्रकार से कई ओधनाएं चल रही है उसका भी लाब मिलेगा और अत्रिक्त रूप से जल जीवन हरियाली अभियान जो मिशन बूर्ट में लागूट किया जा रहा है उसके लिए बिहार सरकार ने तीन वर्स के लिए फिलहाल 24,500 करों रूपे से भी जादे का और जो हमने दौरा किया है जरूर पूरे तौर पर और जो कुछ सामने चीज़ें आएंगी तो इसमें और भी जरुवत पड़ेगा संसादन का लेकिन जो भी जरुवत पड़े जल के लिए और हरियाली के लिए हम लोगों को काम करना है ताकि लोगों का जीवन शुरक्षि लोगों से भी कि न सिर्फ आप लोगों को प्रेरित करिए बलकि आप लोग खुद भी 19 जनवरी को मानो स्रिंखला में सामिल होईएगा क्यूंकि ये जलवायू परिवर्तन के प्रती और परियावरन में जो चेंज आ रहा है उसके प्रती लोगों को कौंसस करने के लिए अलर्ट आज जो है जो है जो है चुड़ा दही खाईए अराम से और आज का दिन हम सुरू से कहा दिया मकर संक्रांती के दिन आपस में प्रेम का और सद्भावना का भाव होता है आज के दिन उस विशे की चर्चा मत करिये जिसमें लगे कि अलग अलग ओपीनियन है और कुछ जगड़े का महौल है ये ठीक नहीं है